हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel R P public school Jogither में। तो आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जो कि क्लास ट्वेल्थ की केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर है टेन Biomolecules, जिसमें हिंदी में कहते हैं जैव अणु। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है प्रोटीन, और उसमें आज हम डिस्कस करेंगे properties of amino acids, means जो अमीनो एसिड हैं उनकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो आइए इनको डिस्कस करते हैं। पहला इसका गुणधर्म है usually colourless and crystalline solids. जो भी अमीनो एसिड होते हैं वो सामान्यतः कैसे होते हैं? कलरलेस होते हैं, मींस रंगहीन होते हैं, और क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, और कैसे होते हैं? क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट है हाई मेल्टिंग सॉलिड्स, और ये कैसे होते हैं? इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत ही हाई होता है। सॉल्युबल इन वाटर, और पानी में कैसे होते हैं? सॉल्युबल होते हैं, घुलनशील होते हैं। नेक्स्ट है behave like salts rather than simple amine और कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका मीन क्या है? हमने देखा था जो अमीनो एसिड हैं वो किस तरह के होते हैं, जैसे for example N H two C H two और सी ओ ओ एच, ये क्या है? ग्लाइसिन, एक अमीनो एसिड है। तो यहां पर हमने देखा इसमें क्या क्या है, इधर ये पार्ट जिसमें अमीन है ये कैसा है? बेसिक नेचर का है, बेस है। ये क्या है? कार्बोक्सिल ग्रुप है जो कि कैसा है? एसिड है। तो इनमें बेस और एसिड दोनों की ही प्रॉपर्टी है, लेकिन ये सामान्यतः ना तो बेस की तरह वर्क कर रहा है और ना ही एसिड की तरह। क्या होता है, हमने पहले भी ये स्टडी की है कि जो बेस होते हैं और एसिड होते हैं ये आपस में रिएक्ट करके क्या बना लेते हैं? साल्ट बना लेते हैं, साथ ही साथ वाटर भी बनाते हैं। तो चूंकि इसमें बेस और एसिड दोनों की ही प्रॉपर्टी है, तो ये ना तो बेस की तरह है और ना ही एसिड की तरह बिहेव करता है। ये किस तरह का बिहेव करता है? ना तो इनमें कार्बोक्सिलिक एसिड के गुणधर्म को शो कर रहा है और ना ही अमीन के। तो किस की तरह शो करता है? इन साल्ट की तरह।
नेक्स्ट है shows amphoteric nature in zwitterion form. इससे क्या मीन है? ये एम्फोटेरिक नेचर शो करता है और कब? ज्विटर आयन फॉर्म में। अब ये ज्विटर आयन फॉर्म क्या होता है? तो जब हम इसका एक्वस सॉल्यूशन बनाते हैं, मींस इसे हम वाटर में घोलते हैं, तो क्या करता है, ये डिसोसिएट हो जाता है। किस तरह से? तो यहां पर N H two C H two और C O O H, हमने ये देखा है जो भी एसिड होते हैं वो क्या करते हैं, एक्वस फॉर्म में H ion को, हाइड्रोजन आयन को रिलीज करते हैं। तो ये क्या करेगा, यहां से हाइड्रोजन आयन रिलीज करेगा और क्या बनाएगा, C O O minus, और इधर ये क्या, C H two as it is, इधर क्या है N H two, और ये क्या करता है, ये बेस है, वो क्या करता है उसी टाइम पे इस कार्बोक्सिल ग्रुप ने क्या किया है, हाइड्रोजन आयन को रिलीज किया, और इस अमीन ने क्या किया, उस हाइड्रोजन आयन को एक्सेप्ट कर लिया और ये बना लिया एन एच थ्री। तो ये पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर लेता है और ये माइनस। जो क्या है, जब किसी कंपाउंड में एक साथ बेस और एसिड दोनों ही प्रेजेंट होते हैं और एक पर प्लस चार्ज एक पर माइनस चार्ज होते हैं, तब ऐसे कंपाउंड को हम ज्विटर आयन कहते हैं। और जब ये ज्विटर आयन बन गया है तब ऐसे केस में ये क्या करता है, एम्फोटेरिक नेचर शो कर रहा है। किस तरह से, यहां पर हम ये जानते हैं जो एसिड होते हैं वो हाइड्रोजन आयन रिलीज कर रहे हैं, तो ये रिलीज कर रहा है तो ये एसिडिक करेक्टर हो गया इसका, और ये क्या कर रहा है, उस H plus ion को यहां पर एक्सेप्ट कर ले रहा है, मींस अमीन है, अमोनिया यहां पर क्रिएट हो रही है, तो वो किस तरह का बिहेवियर है इसका, बेस की तरह है। तो यहां पर ये एसिड और बेस दोनों की ही प्रॉपर्टी को एक साथ शो कर रहा है, तो आ, कभी भी ये एसिड की तरह भी बिहेव कर सकता है और इस बेस की तरह भी बिहेवियर शो कर सकता है। ऐसे नेचर को हम कहते हैं एम्फोटेरिक नेचर, मींस उभयधर्मी प्रकृति। नेक्स्ट है all amino acids are optically active. जितने भी अमीनो एसिड होते हैं वो सारे के सारे ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, मींस वो जो पोलराइज्ड लाइट है, प्लेन पोलराइज्ड लाइट, उसको या तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करते हैं। लेकिन एक एक्सेप्शन है यहां पर, किसे, कौन सा, ग्लाइसिन।
ग्लाइसिन को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी के जितने भी अमीनो एसिड होते हैं वो सारे के सारे कैसे होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। क्यों होते हैं और ग्लाइसिन क्यों नहीं होता? उसका रीजन ये है, ग्लाइसिन का अभी अभी हमने देखा फार्मूला क्या है ये, तो यहां पर हम इसे फिर से क्रिएट कर लेते हैं। एन एच टू, इधर C, यहां पर H, यहां पर भी H, और इधर क्या है C O O H। इसी तरह से एक और alanine, N H two C H, इधर सी एच थ्री और यहां पर सी ओ ओ एच। तो ऐसा कार्बन एटम जिसकी चारों ये ऑल ऑफ फोर जो वैलेंसी हैं वो अलग अलग आयन से या फिर ग्रुप से सेटिस्फाई होती हैं, चारों संयोजकताएं अलग अलग ग्रुप से जुड़ी होती हैं, ऐसे कार्बन एटम को हम क्या कहते हैं? एसिमेट्रिक कार्बन एटम बोलते हैं। एसिमेट्रिक कार्बन एटम, इसे हिंदी में कहा जाता है असममित कार्बन परमाणु, असममित कार्बन परमाणु। और ऐसे पदार्थ जिनमें असममित कार्बन परमाणु पाया जाता है वे क्या करते हैं? समतल ध्रुवित प्रकाश को रोटेट कर देते हैं। बात करें हम इस ग्लाइसिन की, तो इसमें चारों संयोजकताओं को हम देखें, यहां पर ये एन एच टू है, इधर कार्बोक्सिल ग्रुप है, तो ये दोनों तो अलग अलग हैं, लेकिन ये हाइड्रोजन और ये भी हाइड्रोजन दोनों कैसे हैं? सेम हैं। यहां पर ये वाला जो कार्बन एटम है वो असममित नहीं है, एसिमेट्रिक नहीं है। इसी रीजन के थ्रू ग्लाइसिन कैसा होता है? ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। बाकी के सारे जितने भी अमीनो एसिड होते हैं वो सब के सब ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्रोटीन। क्या होते हैं ये प्रोटीन? जब जो अमीनो एसिड हैं, बहुत सारे अमीनो एसिड क्या करते हैं? पॉलीमर मतलब पॉलीमराइजेशन के थ्रू बहुत बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, और किससे बनाते हैं? एक पेप्टाइड बॉन्ड होता है, उनसे आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, तब ऐसे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं प्रोटीन। तो हम कह सकते हैं protein are the polymers of alpha amino acids.
अल्फा अमीनो एसिड के क्या होते हैं, ये पॉलीमर होते हैं, मींस बहुलक होते हैं। और किस तरह से ये पॉलीमर बनाते हैं, तो बॉन्ड का नेम होता है यहां पर पेप्टाइड बॉन्ड या फिर इसे पेप्टाइड लिंकेज भी कहते हैं। किस तरह से ये बॉन्ड फॉर्म होता है इसे भी देख लेते हैं। तो एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे ग्लाइसिन है N H two plus sorry N H two C H two C O O H। इसमें क्या करना है, एक दूसरा और पेप ये अमीनो एसिड ऐड करना है। तो यहां से N H two C H two C O O H, तो ये दोनों हमने क्या करना है, इनको कनेक्ट करना है, मींस इनकी रिएक्शन करानी है। तो किस तरह से होगी, यहां से N H two C H two C O, होता क्या है, एक हाइड्रोजन यहां से, तो ये इसे हम इस तरह से भी लिख सकते थे एन एच टू को एन एच और इधर एक एच, तो यहां से ओ एच और ये एच आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, रिएक्ट कर लेते हैं और क्या बना लेंगे, वाटर मॉलिक्यूल बना लेंगे। तो यहां पर क्या रह गया, सी ओ, और इधर एन एच और ये C H two C O O H। तो ये जो बॉन्ड यहां पर फॉर्म हुआ है इन दोनों के बीच में, इसी बॉन्ड को हम कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बॉन्ड या फिर पेप्टाइड लिंकेज। और क्या बना था इसमें, वाटर मॉलिक्यूल। अब सवाल उठता है कि कितने अल्फा अमीनो एसिड उस में ऐड होने चाहिए पॉलीमराइजेशन के थ्रू, जिससे हम उसे प्रोटीन कह सकें। तो ये सबसे पहले ये देखते हैं कि ये जो पेप्टाइड बॉन्ड हैं, मतलब जो प्रोटीन जो अमीनो एसिड हैं, इनको हम किस तरह से क्लासिफाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहला है डाईपेप्टाइड।
ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनमें अमीनो एसिड किससे, दो पेप्टाइड बॉन्ड से लिंक रहता है, ऐसे अमीनो एसिड्स को हम क्या कहते हैं, डाइपेप्टाइड्स कहते हैं। नेक्स्ट है यहां पर ट्राई पेप्टाइड्स। ऐसे अल्फा अमीनो एसिड्स जिनमें जो कि क्या होते हैं, तीन पेप्टाइड बॉन्ड से लिंक होते हैं और एक मैक्रोमोलिक्यूल बनाते हैं, ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या कहते हैं, ट्राइपेप्टाइड कहते हैं। जिनमें फोर पेप्टाइड बॉन्ड होंगे उन्हें क्या कहेंगे, टेट्रापेप्टाइड। इसी तरह से पेंटा, हेक्सा और नेक्स्ट कितना हो जाएगा लास्ट में, पॉलीपेप्टाइड। पॉलीपेप्टाइड पॉलीपेप्टाइड में कितने होने चाहिए, बहुत सारे मॉलिक्यूल। अब सवाल उठता है कि जो पॉलीपेप्टाइड है, यहां पर जो प्रोटीन है वो क्या होते हैं, पॉलीपेप्टाइड पॉलीमर ही होते हैं, किस जो कि प्रोटीन है। तो यहां पर जो पॉलीपेप्टाइड है इनमें कितने पेप्टाइड बॉन्ड होने चाहिए, कितने मॉलिक्यूल्स होने चाहिए अल्फा अमीनो एसिड्स के, जिनसे हम उन्हें प्रोटीन कह सकें। तो कम से कम हंड्रेड मॉलिक्यूल्स होने चाहिए या इससे ज्यादा होने चाहिए, हंड्रेड मॉलिक्यूल्स से ज्यादा होने चाहिए, more than more than hundred molecules. और बात करें अगर उनके मॉलिक्यूलर वेट की, तो वो भी कितना होना चाहिए, कम से कम टेन थाउजेंड से टेन थाउजेंड यूनिट से कैसा होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, मोर देन टेन थाउजेंड। इतने से ज्यादा अगर उनका मॉलिक्यूलर वेट है तब हम उन्हें प्रोटीन कहते हैं। अब क्या अगर इनसे कम मॉलिक्यूल्स ऐड हैं तब उन्हें हम प्रोटीन कहेंगे कि नहीं कहेंगे? तो कह सकते हैं, जैसे एक एग्जाम्पल है इंसुलिन।
ये इंसुलिन में इक्यावन मॉलिक्यूल होते हैं, लेकिन फिर भी इसे हम प्रोटीन कहते हैं। तो क्या रीजन है इसको प्रोटीन कहने का? रीजन ये है, जो इंसुलिन है इसमें जो इक्यावन मॉलिक्यूल है वो एक क्या है, वेल डिफाइंड अरेंजमेंट में है और उनका एक स्पेसिफिक अरेंजमेंट होता है जिसके थ्रू हम उसे प्रोटीन की श्रेणी में रखते हैं। नेक्स्ट है classification of protein. Classification of protein, तो इन्हें हम दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन से? पहला है फाइबरस प्रोटीन, नेक्स्ट है ग्लोबुलर प्रोटीन। अब ये क्या होते हैं? नेम से ही पता लग रहा है, फाइबर प्रोटीन मींस रेशेदार प्रोटीन, जो कैसे हो, धागों की तरह, रस्सी की तरह। ऐसे प्रोटीन्स को हम क्या कहते हैं, फाइब्रस प्रोटीन कहते हैं। तो इनका स्ट्रक्चर किस तरह से होता है, कैसे ये होते हैं? तो ये सबसे पहले इनसॉल्युबल इन वाटर होते हैं, मींस पानी में घुलनशील नहीं होते, और इनकी जो संरचना होती है वो एक धागे की ही तरह होती है, बहुत पतली पतली क्या होती हैं, धागे की तरह इस तरह से संरचनाएं होती हैं और ये पैरेलल चलती हैं इस तरह से। तो ऐसे प्रोटीन्स को जिनमें बहुत पतली पतली इस तरह की धागे के समान संरचनाएं हों और वो एक दूसरे से कनेक्ट हों, ज्वाइंट हों, किनसे? हाइड्रोजन बॉन्ड से, हाइड्रोजन बॉन्ड और डाइसल्फाइड बॉन्ड से, तब ऐसे प्रोटीन्स को हम फाइब्रस प्रोटीन कहते हैं। बात करें इनके एग्जाम्पल्स की, तो ये कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला है क्रेटिन और मायोसिन ये कहां पाए जाते हैं? क्रेटिन हमारे बालों में पाया जाता है, साथ ही साथ रेशम में और जो ऊन है उसमें भी। मायोसिन ये कहां पाया जाता है? जो हमारी मसल्स हैं, मांसपेशियां हैं, उनमें पाया जाता है। नेक्स्ट है ग्लोबुलर प्रोटीन। तो नेम से ही पता लग रहा है ग्लोबुलर, ग्लोब की तरह, मींस कुछ गोले के तरह अगर वो उनका शेप है तब ऐसे प्रोटीन्स को हम क्या कहते हैं? ग्लोबुलर प्रोटीन कहते हैं। इनमें पैरेलल थी और कैसी थी? बहुत पतली पतली धागे के समान संरचनाएं थी। इसमें क्या होंगी? जो प्रोटीन है वो कैसी होती है? गोलेकार होती हैं। तो इसे हम गोलाकार या गोलिकाकार, गोलिकाकार प्रोटीन भी कहते हैं हिंदी में। और इनका शेप कैसा होता है? गोले के आकार के समान होता है, जैसा कि ग्लोब होता है। और ये सॉल्युबल होती हैं वाटर में, सॉल्युबल इन वाटर। और इनका जो शेप है वो कैसा होता है? ये क्या होती हैं? इस तरह से यूं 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 घूमी हुई होती हैं और क्या करती हैं? इकट्ठी होकर के एक गोले की तरह संरचना बना लेती हैं, जिस कारण से इनको ग्लोबुलर प्रोटीन कहा जाता है। अगर इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं? जैसे इंसुलिन हो गया, इंसुलिन, एल्बुमिन एटसेट्रा।